करनी। बहुत से लोगों को तो बिलीव करने में ही टाइम लग जाता है, वो अभी बिलीव नहीं कर पाते कि एक्चुअली क्या ब्रेन कोज कर सकता है ये सारे सिम्टम्स। लेकिन हमारे साथ इतने सारे प्रूफ हैं, इतने सारे रिसर्चेज हैं, इतने सारे लोग ठीक हो रहे हैं। सो आज के वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ मैं कि हम अपने सिम्टम्स से, पेन से कैसे छुटकारा पा सकते हैं। How we can make the symptoms go away. Symptoms of different kind, pain, stiffness, anxiety या inflammation, swelling, range of motion कम होना, बॉडी के किसी भी पार्ट में पेन होना, मसल में, किसी जॉइंट में, और डिफरेंट आपके सॉफ्ट टिश्यूज़ के pain, joint pain, migraines, headaches, digestion से रिलेटेड प्रॉब्लम्स। सिम्टम्स आपके न्यूमरस काइंड के हो सकते हैं, सैकड़ों टाइप के, जितने लोग उतनी तरह के सिम्टम्स, और हर किसी को लगता है कि उनकी प्रॉब्लम यूनिक है, बट इस दुनिया में डेफिनेटली हज़ारों और आपके जैसे लोग हैं जिनको सेम सिम्टम है, बट आप कभी मिले नहीं हो या आपका कभी 1-to-1 interaction नहीं हुआ है, तो आपको लगता है कि आप अकेले हो, बट आप अकेले नहीं हो, इतना मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। सो जब आप chronic pain और सिम्टम्स में होते हो तो आप डेस्पिरेशन और फ्रस्ट्रेशन आपकी लाइफ का पार्ट बन जाते हैं। और ह्यूमन नेचर है, जब आपको आंसर नहीं मिलता है, जब आपको आपकी बॉडी रिस्पॉन्ड नहीं करती ट्रीटमेंट्स को, तो लाजमी है कि आप तंग हो जाते हो, आप दुखी हो जाते हो, आप होपलेस हो जाते हो, एजिटेट हो जाते हो। और आपको ये जान के हैरानी हो कि ये सभी जो इमोशंस मैंने आपको बताए, फ्रस्ट्रेशन, एंगर, होपलेसनेस, ये सारे फ्यूल करते हैं आपके पेन को फर्दर। आप जाने अनजाने क्या कर रहे हो अपने सिम्टम्स, अगर आग है तो उसमें आप घी डाल रहे हो इन इमोशन से। सब क्वेश्चन आता है कि अगर आप फ्रस्ट्रेट ना हो तो क्या हो इन सिम्टम्स से, कैसे। TMS में जो भी आपकी chronic pain है या सिम्टम्स है, वो ब्रेन कोई डेंजर परसीव कर रहा है, कोई थ्रेट परसीव कर रहा है, उस वजह से है। इतना नॉलेज आपको है, और नॉलेज होना is not sufficient, उसको अप्लाई भी करना है आपको। कहीं ना कहीं आपके एप्लीकेशन में कमी है, तभी आप अभी भी पेन में हो। अगर आप अप्लाई भी कर रहे हो तो आप अप्लाई कैसे कर रहे हो कि ब्रेन को बोल रहे हो, ब्रेन मुझे पता है ये सिम्टम्स किस वजह से हैं, कुछ भी फिजिकल दिक्कत नहीं है, you are perceiving danger, है ना, ये सब आप बोल रहे हो। उसके बाद आप देख रहे हो कि क्या मेरे ऐसे बोलने से, टॉक बैक करने से या मेरे ना डरने से क्या सिम्टम्स गए? और ऑब्वियस है कि नहीं जाएंगे वो। ये ऐसा नहीं कि एक स्विच आपने ऑफ कर दिया कि ब्रेन ये स्विच है फियर का, मैं डरता नहीं हूँ, मैंने बंद कर दिया, मुझे पेन नहीं चाहिए। It doesn't work that way, ऐसे वर्क नहीं करेगा। और तब आपको फ्रस्ट्रेशन और होता है कि मैंने तो ब्रेन से बात भी की, इसको समझाया भी, बट इतना ईजी नहीं है। इतने ईयर्स का chronic pain लर्न किया है, न्यूरल पाथवेज बने हैं, तो इतनी एक बार बोलने से ये डिसअपियर नहीं हो जाएगा। कहीं ना कहीं आप अटैच्ड हो हीलिंग को लेके कि आप उसके पीछे पड़े हो हीलिंग के, कब हीलिंग होगी, कब सिम्टम जाएंगे। आप जैसे एक अनवांटेड गेस्ट आपको लग रहा है पेन, घर में कोई अनवांटेड गेस्ट है, आप उसको बोले यार कब जाओगे कब जाओगे, और वो और क्या बोलते हैं आपको अनॉय करने के लिए आपके सामने बन बन के बैठ रहा है कि नहीं, not going anywhere, और आप फिर उस पर फोकस्ड हो तो आप पूरी लाइफ डिस्टर्ब हो रही है, आप कोई एक्टिविटी नहीं कर पा रहे, आप फोकस्ड हो कि ये कब जाएगा। तो pain is like that unwanted guest. But इसमें ट्रिक ये है कि सपोज कि एक पर्सन है जो आपको फॉलो कर रहा है, अनॉय कर रहा है बार बार, आप जितना उस पर अटेंशन दे रहे हो आपको उतना तंग कर रहा है। तो सबसे बेटर सोल्यूशन क्या है, उससे गेट रिड होने की कोशिश करने से बेहतर है कि आप अपने काम में इन्वॉल्व हो जाओ, बिजी हो जाओ, है ना, without giving much heed to that person. तो आप धीरे धीरे उसको लगेगा कि मेरे को अटेंशन नहीं मिल रहा है तो इस टाइम टू लीव, वो खुद ही आपका पीछा छोड़ेगा। बट आप इतना डेस्परेशन दिखाओगे कि आप दुखी हो रहे हो उससे, तो वो एंजॉय करेगा उस चीज़ को।
तो सबकॉन्शियस में ऐसा तो नहीं कि ऐसा नहीं है कि सबकॉन्शियस एंजॉय करता है आपको पेन में देखे, बट जितना आप इन इमोशंस से रिस्पॉन्ड करते हो होपलेसनेस के साथ, फियर के साथ, तो ब्रेन को लगता है आप उसके बिलीफ को स्ट्रॉन्ग बनाते हो सबकॉन्शियस कि हाँ आपको कोई थ्रेट है, इसलिए आप इतना डिस्पेयर में हो, इतने एंगर में हो, इतना एजिटेटेड हो, mean something is wrong, some threat is there. तो आप उसको रीइंफोर्स कर रहे हो ब्रेन के बिलीफ को। तो फिर क्या रास्ता है सिम्टम से छुटकारा पाने का? सबसे कारगर रास्ता यही है, आप माने या माने, कि छुटकारा पाने की इच्छा छोड़ दीजिए। Stop trying to make symptoms go away, और ये बिल्कुल काम करेगा क्योंकि अब आप नो लॉन्गर बोदरेशन, आपको you are no longer bothered by the symptoms, no matter what the symptoms are. आप अपनी डे टू डे लाइफ में इन्वॉल्व हो रहे हो, है ना, विदाउट लुकिंग फॉर हीलिंग। तब हीलिंग होती है असली, जब आप डेस्परेशन छोड़ते हो, जब आप एक एक स्टेप पे मॉनिटर करना छोड़ते हो कि हाँ मूव करके देख रहे हो दर्द है या नहीं, बेंड होकर देख रहे हो, चेक कर रहे हो आप बात बात पे, और मॉनिटर कर रहे हो अपनी सिचुएशन, सुबह कम था दर्द, पिछले कल कम था, आज फिर ज़्यादा है, तो मीन्स प्रोग्रेस नहीं है। आप इतना मॉनिटर कर रहे हो इस सब चीज़ को कि वो कहीं ना कहीं डेस्परेशन का कॉज बन रहा है, क्योंकि आपको आप होप लगा रहे हो, आप एक्सपेक्टेशंस लगा रहे हो, वो पूरे नहीं हो रही हैं। तो इसको आप ऐसे समझना कि pain is a alarm signal, इतना होता है brain's way of protecting us. तो बेसिकली ब्रेन में जो पेन सेंटर्स है वो इनपुट लेते हैं आपकी बॉडी के डिफरेंट पार्ट से, टिश्यू से, कहीं पे कोई डेंजर तो नहीं है, कोई इंजरी तो नहीं हुई है, बट वो वही सेंटर पेन के सेम इमोशन से भी एक्टिवेट होते हैं, एंजाइटी स्ट्रेस से भी एक्टिवेट होते हैं, फियर से भी एक्टिवेट होते हैं, how we respond to the symptoms उससे भी एक्टिवेट होते हैं। तो एक सेंसर है जो एक तो फिजिकल इनपुट से भी एक्टिवेट हो रहा है और कहीं नहीं इंटरनल वायरिंग की इशू से भी एक्टिवेट हो रहा है। तो वैसे यहाँ हो रहा है, वो सेम पेन सेंटर बिना किसी फिजिकल इंजरी के एक्टिवेट हो रहा है और आप उसको असली मान बैठे हो। एक रस्सी पड़ी होती है रास्ते में, तो आपको अगर आपका सबकॉन्शियस ऐसा मान ले कहीं भी धोखा होता है कि ये स्नेक है, तो आप सडनली उछलते हो, खुद ही आपके मसल एक्शन में आ जाते हैं, आपका हार्ट रेस करने लगता है, आपको गूज बम्स हो जाते हैं, स्किन पे हेयर खड़े हो जाते हैं। तो वो सब क्या है, मीन्स एक फॉल्स थ्रेट से आप बिल्कुल डेंजर में आ गए, डेंजर अलार्म चला गया। कभी अंधेरे में कोई भालू दिखा, आपको पता लगा वो तो कोई काला पत्थर था, तो बट आपकी बॉडी ने वैसे रिस्पॉन्ड किया कोई रियल डेंजर है। यहाँ भी ऐसा हो रहा है, एक्चुअली में कोई रियल डेंजर है नहीं, बट आपका ब्रेन मान रहा है कि कोई डेंजर है और वो सारे सिम्टम्स को एक्टिवेट कर दिया उसने, फाइट और फ्लाइट मोड को एक्टिवेट कर दिया, आपका स्टेट क्रॉनिक हो गया है। तो इससे बाहर निकलने का तरीका क्या है? नॉलेज जितना आप एक्वायर कर सको उसको अप्लाई करिए, कांस्टेंट एश्योरेंस देना सबकॉन्शियस को कि एवरीथिंग is okay, काम रह के रिस्पॉन्ड करना, एक्सपेक्टेशंस, होपलेसनेस, डेस्परेशन, फ्रस्ट्रेशंस, इन सबसे दूर रह के कामनेस के साथ चीज़ों को डील करना, अपने काम में बिजी रहने की कोशिश करना विदाउट, है ना, सिम्टम्स को मॉनिटर नहीं करना हमेशा, और फिजिकली ट्रीट करने की कोशिश नहीं करनी। बहुत से लोगों को तो बिलीव करने में टाइम लग जाता है, वो अभी बिलीव नहीं कर पाते कि एक्चुअली क्या ब्रेन कोज कर सकता है ये सारे सिम्टम्स। लेकिन हमारे साथ इतने सारे प्रूफ हैं, इतने सारे रिसर्चेज हैं, इतने सारे लोग ठीक हो रहे हैं, फिर भी लोग मानने को तैयार नहीं है। जब तक आप मानेंगे नहीं फेथफुली, आपके सबकॉन्शियस में मैसेज नहीं जाएगा। आप आउटर सरफेस पे बिलीव कर रहे हो, आप दोनों अप्रोचेज यूज़ कर रहे हो, फिजिकल भी और, तब तक ये चीज़ वर्क नहीं करेगी। आपको बंद करना होगा हीलिंग, 100% हीलिंग के पीछे भागना और मॉनिटर करने के पीछे भागना हर टाइम। जस्ट आप हीलिंग अपने आप होगी जब आप उसका पीछा करना छोड़ देंगे। ये अनवांटेड गैस तभी जाएगा जब आप उसको भेजने की कोशिश करना छोड़ देंगे। तो I hope कि आपको मेरा मैसेज समझ में आया होगा और आप इसको अप्लाई करेंगे अपनी लाइफ में। और बाकी आपके और कुछ डाउट्स हैं तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक पे बनाऊँ। So till the next video, take care and bye bye.